गुर्बोनी बच्चो कैसे हैं आप सब उमीद करता हूँ आप स्रक्सित हैं तो देर ना लगाते हुए हम करते हैं अपना टॉपिक हमने डेवली आज के वर्स लिए हुए थे कल हमने किये थे कि इसपे किस का दिगा रहा है किसकी है ठीक है related to me or related to you to find out subject or object हम फिर्ष पुश्ट पुश्ट का सम्मन्द किस यक्ती से है ठीक है तो इस प्रकार के जब हम प्रसुम पुश्टे है तो हम वाक्य के शुरू में हुश्ट का प्रियोग करते हैं और in the land in the end we use question mark ओके फूस्ट मुबाइल्स वर ओन दा टेवल मेज के उपर किस के मुबाइल्स थे या अगर हम पूछें कि मेज के उपर किस के मुबाइल हैं तो हम क्या रहेंगे फूस्ट मुबाइल्स आर ओन दा टेवल ठीक है next question एक sentence लेते हम whose dog was that वह जो कुता किस का था या वह कुता किस का है whose dog is this यह कुता किस का है तो इस प्रिकार हम जो whose का प्रियोग है वह पुजेशन के लिए करते हैं ठीक है आगे है use of what what का प्रियोग what means क्या या कौन सी इसका प्रियोग हम things के लिए करते हैं किसके लिए things के लिए और इसमें भी हम subject और object को जूनने के लिए जो इसका answer मिलेगा वो subject या object इनमें से कोई भी हो सकता है जैसे what is your name तुम्हारा नाम क्या है या आपका क्या नाम है what is this यह है क्या है it is a joke तो इस प्रकार हम subject और object को ढूनने में इसका प्रियोग करते हैं एक sentence होते करेते हैं what is your father आपके पिताजी क्या है what do you want आप क्या चाहते हो ठिक है तो इस प्रकार अगर हम tense की बात करें तो tense में जैसे हम करते हैं ना interrogative sentence करते हैं उसमें भी question कुछ रहते हैं लेकिन उन questions के अंदर यदि आप से पूछा जाए कि क्या क्यों कैसे किसका कौन सी तब हम क्या करते हैं helping words से पहले उन WX words का प्रियोग करते हैं जैसा कि इसमें दिखा गया है what do you want अगर हम कुछें कि do you want कि आप क्या चाहते हो तो इसके अंदर क्या करेंगे हम शुरू के अंदर WX words को लगा देंगे ठीक है do you leave क्या तुम रहते हो और अगर हम बुचें कि तुम कहां रहते हो तो उसमें हम where को शुरू में लगाते हैं where do you leave ठीक है six example दिये है अपने इनको convert करना है use किसा करना है whose and what का ठीक है तो पहला sentence है ये है किस का घर है second है ये है क्या है third question है वह क्या चाहता है fourth है आप क्या कर रही है किस की मा बीमार थी और किस की गाए मैदान में चर रही है इस प्रकार आपने whs का जोवर्स है हमारे आज का whose और what इनका प्रयोगर के ये वाक्या वो बनाने है ठीक है tense के अगर हम बात करें जैसा हम tense में कर रहे हैं simple कर रहे हैं हम negative कर रहे है sentence बना रहे हैं उसके अंदर और interrogative और interrogative जो negative होते हैं उसके अंदर अगर हमें क्या क्यों कैसे जो हमने 9 words करवाई हैं इन में से कुछ भी पूछा जाता है तो हम उसको helping verb से पहले उसको लगा देते हैं clear है तो आज के लिए इतना ही अगले वीडियों में नहीं next question what happen के लिए मिलते हैं